Saudi Arab 170 किलोमीटर लंबी एक ऐसा अल्ट्रा मॉडर्न शहर बना रहा है, जो किसी अजूबे से कम नहीं होगा। पहाड़ी रेगिस्तान में ये शहर हरियाली और प्रकृति से भरपूर होगा। यहाँ बेहद अत्याधुनिक सुविधाएं होंगी। पिछले साल 29 जुलाई को crown prince Mohammed bin Salman ने इस प्रोजेक्ट के डिजाइन को दुनिया के सामने रखा था। इस प्रोजेक्ट को नियोम the line city गया है। इसका निर्माण कार्य शुरू हो गया है। इसका नाम द लाइन है क्योंकि यह एकदम सीधी रेखा में बनेगा। पूरे शहर में कोई रोड नहीं होगी और न ही कारें चलेंगी। शहर के एक छोर से दूसरे छोर को जोड़ने के लिए हाई स्पीड ट्रेनें चलेंगी। ये सिटी पूरी तरह रिन्यूएबल एनर्जी पर चलेगा और जीरो कार्बन एमिशन वाला शहर होगा। ये शहर तीन लेवल का होगा। ऊपरी तल पर सिर्फ हरियाली से भरपूर प्राकृतिक दृश्य होंगे। दूसरे तल पर लोग रहेंगे। स्कूल, हॉस्पिटल और मॉल जैसी दैनिक जीवन से जुड़ी सभी सुविधाएं रहेंगी। सभी जरूरत की चीजें सिर्फ पाँच मिनट की वॉकिंग डिस्टेंस। तीसरे और सबसे निचले तल पर हाई स्पीड ट्रेनें चलेंगी। 170 किलोमीटर लंबे शहर के कोने से दूसरे कोने में पहुंचने में सिर्फ 20 मिनट का समय लगेगा। ये मेगासिटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चलेगा। योजना के मुताबिक यहाँ ड्रोन टैक्सी हवा में चलने वाली होगी। यहाँ एक बड़ा आर्टिफिशियल चांद होगा। शहर की ऊंचाई 500 मीटर रहेगी, जहां 90 लाख लोगों के रहने की व्यवस्था होगी। 200 मीटर चौड़ाई में एक सीधी रेखा में बनने वाले इस दी लाइन शहर की बाहरी दीवारें मिरर फेस्ड। भविष्य का ये शहर यूएई के तबूक के पास बसाया जा रहा है, जिसके एक तरफ गल्फ ऑफ अकाबा है तो दूसरी तरफ रेड सी नियोम से पाँच किलोमीटर दूर मिस्र का शहर है। दी Line City भौगोलिक रूप से एक ऐसी जगह पर स्थित है जहां पर दुनिया की 40 प्रतिशत जनसंख्या मात्र छह घंटे में पहुंच सकेगी।